नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार में हो रहे विशेष भू सर्वेक्षण में कैथी लिपि में लिखे पुराने दस्तावेजों के कारण लोग परेशान हो रहे हैं। सर्वेक्षण में लगे अधिकतर कर्मचारियों को कैथी लिपि का ज्ञान नहीं है, जिससे लोगों को अपने जमीन के कागजातों को समझने में दिक्कत आ रही है। इसके अनुवाद के लिए भी उन्हें मोटी रकम चुकानी पड़ रही है। 38 जिलों के 445 प्रखंडों के 45,130 गांव में जमीन सर्वे का काम चल रहा है। पुराने कागजात कैथी लिपि में है। इसकी समझ न तो जमीन मालिक को है न ही कर्मचारी को। सर्वे के दौरान लोगों को अपनी जमीन के स्वामित्व का स्पष्ट प्रमाण उपलब्ध कराने के लिए किया जा रहा है, लेकिन 1910 के ब्रिटिश काल में हुए पिछले सर्वेक्षण के दौरान बनाए गए जमीन के कागजात कैथी लिपि में हैं। समय के साथ कैथी लिपि का प्रचलन कम होता गया और अब बहुत कम लोग इसे पढ़ पाते हैं। जमीन सर्वे में कैथी मुसीबत बन गई है। जमीन सर्वे में लगे अधिकतर कर्मचारियों को भी कैथी लिपि की जानकारी नहीं है। ऐसे में लोगों को अपने जमीन के कागजातों को समझने के लिए भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जमीन के दस्तावेजों को कैथी लिपि से देवनागरी लिपि में अनुवाद कराने के लिए काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पहले अनुवादक प्रति पृष्ठ 500 रुपये लेते थे, लेकिन अब एक खतियान के अनुवाद के लिए 15 से 20 हजार रुपये तक की मांग कर रहे हैं। कैथी लिपि एक प्राचीन भारतीय लिपि है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से उत्तर भारत में किया जाता था। 1540 में शेरशाह सूरी के शासनकाल में इसे सरकारी दस्तावेजों के लिए मान्यता मिली थी। जानकार बताते हैं कि कैथी लिपि पहले बिहार की आत्मा थी। यहाँ के ज़्यादातर पुराने दस्तावेज इसी लिपि में लिखे गए थे। इसे कायथी या कायस्थी के नाम से जाना जाता है। मुगल और ब्रिटिश शासन के दौरान अन्य भाषाओं को बढ़ावा मिलने से कैथी लिपि का प्रचलन धीरे धीरे कम होता गया। कैथी लिपि वाले कागजात की मान्यता नहीं है। कैथी लिपि में लिखे दस्तावेजों के कारण लोगों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जमीन विवाद के मामलों में अदालतें भी कैथी लिपि में लिखे दस्तावेजों को स्वीकार नहीं करती हैं। ऐसे में लोगों को अपने दस्तावेजों का अनुवाद कराकर ही अदालत में पेश करना पड़ता है। इसी तरह बैंक भी कैथी लिपि में लिखे दस्तावेजों के आधार पर ऋण देने को तैयार नहीं होते हैं। हालांकि बिहार सरकार को इस समस्या की जानकारी है और उसने इसके समाधान के लिए कदम उठाए हैं। राजस्व विभाग ने सभी जिलों में कैथी लिपि का प्रशिक्षण देने का निर्णय लिया है। इसके लिए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के शोधकर्ता प्रीतम कुमार और छपरा के वकील अहमद को जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये प्रशिक्षण कार्यक्रम 17 से 19 सितंबर तक चलेगा। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।